दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल तीन जुलाई यानी कि बुधवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चैन एनालिसिस भी करेंगे ताकि दोनों इंडेक्स के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। कल दोस्तों बैंक निफ्टी का वीकली एक्सपायरी है तो हम इन डिटेल में डिस्कस करते हैं किस लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। आज दोस्तों मार्केट खास काम करने लायक थी नहीं और ये मैंने अपडेट भी किया था टेलीग्राम में, जब मैं डेटा अपडेट किया था तब मैंने पोस्ट किया था कि दोनों इंडेक्स का डेटा भले ही नेगेटिव बना हुआ हो, लेकिन जो पहली पंद्रह पंद्रह मिनट की जो दो कैंडल है वो इतनी बड़ी बन गई है कि मार्केट फिर इस रेंज में घूमती रह जाएगी और इतना कुछ खास टारगेट मिलने वाले नहीं है। और इतनी बड़ी बड़ी कैंडल बनने के बाद दोस्तों डाउनसाइड प्लान करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इस वजह से मैंने थोड़ा सा बाउंस बैक प्लान किया था। बैंक निफ्टी जब यहाँ दो सौ दिन के मूविंग एवरेज पर आ रही थी और निफ्टी थोड़ा सा रिकवरी करने का कोशिश कर रही थी और बैंक निफ्टी के अंदर ही थोड़ा सा डेटा ठीक ठाक रिकवर कर रहा था, इस वजह से मैंने निफ्टी में ही ट्राई किया था जिसमें मेरे को पच्चीस तीस पॉइंट मिले भी पेपर ट्रेड जो मैंने उसमें किया था। उसके बाद दोस्तों आपने देखा ही होगा दोनों इंडेक्स काम करने लायक नहीं थे, क्योंकि पहली जो कैंडल होती है वो डिपेंड करती है पूरे दिन के मार्केट के मूड पर। अब जो पहली, अगर मैं आपको पहले भी दोस्तों ये समझाता आया हूं, अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ी बन जाती है और कहीं ना कहीं मार्केट फिर उस वापस उस रेंज में घूमते तो फिर उसी रेंज में घूमती रह जाती है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे काफ़ी टाइम बिताया मार्केट ने, उसके बाद एक बार फिर से गिरावट हुई और जो हमारा बाउंस बैक एरिया था बावन हज़ार का, इसी पॉइंट से रिकवर करके पूरे बावन हज़ार से रिकवर करके कहीं ना कहीं दो सौ पॉइंट बैंक निफ्टी ने ऊपर क्लोजिंग दी है। अब देखिए गिरावट हो गई है, नेगेटिव क्लोजिंग आ गई है। अब वेट किस चीज़ का दोस्तों, इसको फॉलो थ्रू मिलना चाहिए। फॉलो थ्रू से मैं आपको पहले भी समझाता आया हूँ, जब यहाँ पे गिरावट हुई थी तो हमने डिस्कस किया था मार्केट अगर फिर से कंटिन्यू करती तो इसको फॉलो थ्रू मिलेगा और मार्केट हमको एक टारगेट दिखा सकते, लेकिन यहाँ से मार्केट लास्ट टाइम वापस मुड़ गई थी। आज बहुत बड़ा गैप अप खुली, सीधा शार्प सेलिंग आई टॉप लेवल से। निफ्टी और निफ्टी तो ऑल टाइम हाई पे थी, वहाँ से सेलिंग आई थी। फिर एक स्विंग बनाया, प्राइस एक्शन बनाया, कहीं ना कहीं जो ये लेवल था बाउंस बैक एरिया था बावन हज़ार का, ये टेस्ट हो गया है। अब एनालिसिस सिंपल सा हो गया क्योंकि जो सपोर्ट एरिया था वो एक बार टेस्ट हो गया है और हमको बस अब इसका ना कंटिन्यू फॉलो थ्रू, यानी कि जो लास्ट स्विंग है, एक मिनट रुकेगा, ये वाला, इसका ब्रेकडाउन चाहिए। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो फिर से हमको एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और अगर नीचे दोस्तों मैं सपोर्ट बताऊं आपको, हल्का सा इक्यावन हज़ार आठ सौ के आसपास है, लेकिन ये स्विंग बनने में वेस्ट हो जाएगा। और इसके नीचे अगर मार्केट निकलती है, कल एक्सपायरी है बैंक निफ्टी की, तो एक मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। इन डिटेल में हम देखते हैं, क्लोजिंग आई है बावन हज़ार एक सौ अड़सठ पे।
बुलिश कब होना पहले तो मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ। जो पचास दिन का दोस्तों मूविंग एवरेज है उसको आज ब्रेक किया है और अगर आप देखोगे तो वापस से जो रीटेस्ट हुआ है, जो स्विंग बना है यहाँ पे हुआ है, जो कि बावन हज़ार तीन सौ पचास चार सौ ये वाला लेवल है। इसके बारे में मैंने डिस्कस किया था कि चार सौ के ऊपर निकलती है तो ही मैं वापस बैंक निफ्टी में बुलिश बनूंगा। निफ्टी मेरे ख्याल से एक सौ पचास के ऊपर था, जिसने तीस चालीस पॉइंट का रिकवरी भी किया था, इसलिए मैं निफ्टी में ट्राई किया था। तो यही दोस्तों हमारे लिए पहला रजिस्टेंस होगा। मैं आपको ऑप्शन चैनल में दिखाऊंगा आज निफ्टी और बैंक निफ्टी में इतने ज़्यादा कॉल राइटर हो गए हैं, उन्होंने ना हर स्विंग के ऊपर हर स्विंग के ऊपर बहुत ज़्यादा पोजीशन बनाई है। आपको ऑप्शन चैनल में आज समझ में आएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। बहुत ज़्यादा लोग नेगेटिव बन गए हैं क्योंकि उनको एक अच्छे पॉइंट पे स्टॉप लॉस मिल रहा है रखने के लिए। जैसे बहुत सारे लोगों को यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे होगा, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। तो मार्केट दोस्तों रिकवरी कैसे करती है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए अगर बैंक निफ्टी दोस्तों फ्लैट खुले, हल्की फुल्की गैप अप खुले और चार सौ के ऊपर निकल के कोई अच्छा सा स्विंग बनाती, इस तरीके से अगर निकलती है तो पहले इन लोगों का स्टॉप लॉस हिट होगा, फिर इन लोगों का स्टॉप लॉस हिट होगा जो मंदी की पोजीशन बना के बैठे हैं। और जैसे ही ये पोजीशन काटेंगे मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग बिल्ड हो सकती है, यानी कि तीन सौ ढाई सौ तीन सौ पॉइंट का एक मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है बावन हज़ार छह सौ बावन हज़ार सात सौ तक। तो उसके लिए कंफर्मेशन कब मिलेगी? फ्लैट खुले, हल्की फुल्की गैप अप खुले, पचास दिन के मूविंग एवरेज को ब्रेक करके इस तरीके का एक स्विंग बना दे, जैसे कि आज डाउन साइड गिरते हुए स्विंग बनाया था। स्विंग अच्छा बनाया था, लेकिन दिक्कत क्या थी कि पहली जो कैंडल थी उन्होंने बहुत सारा पॉइंट कवर कर दिया था। उसके बाद ऐसा लग हमको ये ह्यूमन साइकोलॉजी है कि यार पाँच सौ पॉइंट छह सौ पॉइंट गिर चुकी है, अब ज़्यादा स्पेस नहीं है, ज़्यादा नेगेटिव बनने का फायदा नहीं है, तो ट्रैप हो जाते हैं लोग। लेकिन अगर कल ऐसा छोटा स्विंग बना देती है एक बावन हज़ार चार सौ पचास तीन सौ पचास के ऊपर ऐसा स्विंग बनाती है तो एक मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। जैसे ये लोग पोजीशन काटेंगे मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग आ सकती है। अगर ऐसा होता है तो बावन हज़ार चार सौ पचास बावन हज़ार चार सौ के ऊपर निकलने के बाद मैं साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के तीन सौ चार सौ पॉइंट की रिकवरी के लिए बैंक निफ्टी में कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। पुट साइड दोस्तों बिल्कुल सिंपल है। कल दो देखिए एक चीज़ और याद रखिएगा जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, आज फिर निफ्टी की एक्सपायरी थी। ये भी मैंने डिस्कस किया था कि फिर निफ्टी की एक्सपायरी है, फिर निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का कनेक्शन है, और फिर निफ्टी अगर साइडवेज रहेगी तो बैंक निफ्टी को भी ज़्यादातर समय साइडवेज रहना पड़ेगा। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो मार्केट एक बार गिरावट होने के बाद एक दो सौ ढाई सौ पॉइंट की रेंज में ही घूमती रही, यानी कि बावन हज़ार तीन सौ से बावन हज़ार की रेंज में ही घूमती रही। तो ये टाइम डीके खाया जाता है। अब कल है बैंक निफ्टी की एक्सपायरी, आप खुद सोचिएगा अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है, गैप अप खुलती है और रिकवर करना शुरू करती है तो ये इसी रेंज में घूम के रह जाएगी। हाँ, दो सौ तीन सौ पॉइंट रिकवरी मिल सकती है, लेकिन तब भी मैं कल की एक्सपायरी में काम नहीं करूंगा, मैं अगली एक्सपायरी में काम करना पसंद करूंगा, यानी कि अगले हफ्ते की एक्सपायरी में, क्योंकि उसमें टाइम डीके कम लगता है। कल की एक्सपायरी में दोस्तों अगर काम करोगे और जिस तरीके से ये कैंडल बनी है, जिस तरीके से ये कैंडल बनी है, अगर कल फिर से ऊपर वाली रेंज में जाके ऐसे कैंडल बनेंगी तो ये इतना टाइम डीके खाएंगे कि अगर आपने सौ रुपये पे कोई कॉल या कॉल बाय किया है और एक बार मार्केट दस आधे घंटे एक घंटे के लिए साइडवेज होगी तो ये सत्तर रुपये का पचास रुपये का प्रीमियम वैसे ही रह जाएगा, तीस चालीस रुपये गायब हो जाएगा। यही खतरा होता है एक्सपायरी वाले दिन। आप खुद सोचिएगा, अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है बावन हज़ार के नीचे ही फिर से निकल के कोई प्राइस एक्शन बनाती है तो नीचे स्पेस है गिरने के लिए, बात समझ रहे हो, नीचे कोई इतना अच्छा सपोर्ट नहीं, एक बार इक्यावन हज़ार आठ सौ पे थोड़ा सा सपोर्ट है, इसको आप मार्क करके रखिएगा। ये मैं पहले भी जब यहाँ से गिरावट शुरू हुई थी तब भी मैंने बताया था, लेकिन मार्केट रिकवरी कर गई थी। अब फिर से मैं बता रहा हूँ, एक बार इक्यावन हज़ार आठ सौ के सपोर्ट को जरूर मार्क करके रखिएगा। यहाँ पे मार्केट आके या तो साइडवेज हो सकती है, यहाँ से इस ये मार्केट को थोड़ा सा वापस पुल बैक कर सकती है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। अदरवाइज नीचे कोई सपोर्ट नहीं है तो गिरावट शुरू हुआ तो ये जो लोग यहाँ पे पोजीशन होल्ड करके बैठे हैं वो और ज़्यादा पोजीशन यहाँ पे बढ़ेंगी, स्टॉप लॉस उनको अच्छे जगह पे मिलेगा और मार्केट में करेक्शन देखने को मिल सकती है। बस इंतजार किस चीज़ का करना है, फ्लैट खुले, गैप डाउन खुले, बावन हज़ार के नीचे एक स्विंग मिल जाए तो एक मोमेंटम हमको मिल सकता है। सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के दो सौ तीन सौ पॉइंट बैंक निफ्टी के टारगेट के लिए, यानी कि बैंक निफ्टी के प्रीमियम के नहीं, बैंक निफ्टी के ये जो पॉइंट है इसके टारगेट के लिए मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर मार्केट दोस्तों गैप अप खुल जाती, बड़ा गैप अप खुल जाती बावन हज़ार चार सौ छह सौ इस रेंज में, तो आप खुद सोचिएगा ऊपर ये वाला रेजिस्टेंस है, नीचे ये वाला सपोर्ट है, जो कि जहां से गैप अप खुली है वो सपोर्ट की तरह काम करता है। तो मार्केट एक्सपायरी है और बैंक निफ्टी फिर इसी रेंज में घूमती रह जाएगी और दोनों साइड का थीटा खाती रहेगी। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, मार्केट अगर बड़ा गैप अप खुल जाए या फिर बैंक बैंक निफ्टी फ्लैट खुल के फटाक से रिकवरी दे दे और इस रेंज में अगर घूमने लग जाए तो बैंक निफ्टी की करंट एक्सपायरी को हम इग्नोर करेंगे। सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों यही है सीखने के लिए, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या थी, गैप डाउन खुल जाए तो सपोर्ट हमको कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे एक इक्यावन हज़ार आठ सौ पे हमको थोड़ा सा सपोर्ट दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर मार्केट रिकवरी, मान लीजिए हमने बावन हज़ार के नीचे मैंने कोई पुट साइड पोजीशन बनाई है और इक्यावन हज़ार आठ सौ से कोई बुलिश कैंडल बनाना शुरू कर दी, तो मैं पोजीशन यहाँ पे काटना पसंद करूंगा क्योंकि ये फिर से रिकवरी करके इसी रेंज में घूमती रह सकती है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा। हाँ, अगर इक्यावन हज़ार आठ सौ के नीचे प्राइस एक्शन बनना शुरू होगा तो फिर से दो सौ तीन सौ पॉइंट और करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इस लेवल को हम थोड़ा सा इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इन चीज़ों को याद रखिएगा। चलिए निफ्टी को देखते हैं। निफ्टी पे हम फोकस इसलिए कर सकते हैं क्योंकि निफ्टी की एक्सपायरी नहीं है, क्लोजिंग अच्छी जगह पे आई है, दोनों साइड मोमेंटम हो सकता है और दोनों साइड मोमेंटम होने के लिए निफ्टी में स्पेस है। पिछले दो दिन से निफ्टी में काम करने लायक जगह बन रही है। अब यहाँ पे मैंने आज प्लान किया था, जब ये पचास दिन के मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेके ब्रेकआउट यहाँ से रिकवरी पॉजिटिव कैंडल बनाया था, तो मैंने यहाँ से प्लान किया था कॉल साइड, जो यहाँ तक मेरे को प्रीमियम में तो पच्चीस तीस पॉइंट मिले, लेकिन निफ्टी कम से कम पचास पॉइंट का रिकवरी दिखाया था। फिर उसके बाद ये गिरावट होगी क्योंकि बैंक निफ्टी ने सपोर्ट नहीं दिया। मैं दिखाता हूँ आपको, दस बज के सत्रह मिनट के आसपास मैंने अपडेट किया था कि भाई डेटा दोनों इंडेक्स का नेगेटिव बना हुआ है बल्कि ओवरसोल्ड है, जो रिकवरी की रिकवरी में हेल्प कर सकता है। जो रिकवरी आई थी दो कैंडल के बाद, ये उसी समय आई थी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज मार्केट काम करने लायक है, क्योंकि शुरुआती कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ी बनी है, इसलिए बिना बात के हाथ न जलाएं, मौका मिले तो ही काम करने का प्लान करें। निफ्टी का मैंने बावन हज़ार दो सौ के नीचे ब्रेकडाउन लेवल था, जो कि बावन हज़ार का टारगेट था, जहाँ ते जहाँ से निफ्टी बैंक निफ्टी जाके आई है, सॉरी मैं निफ्टी बोल गया, बैंक निफ्टी में बावन हज़ार दो सौ का, ये गलती से तिरपन हज़ार लिख दिया था मैंने, दो सौ के नीचे निकलने पर बावन हज़ार का टारगेट मिल सकता है, ऊपर चार सौ के ऊपर बोला था। फिर निफ्टी का देखिए, निफ्टी में क्या था कि चौबीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर ब्रेकआउट आया तो रिकवरी दिखा सकते हैं, बल्कि इसने चौबीस हज़ार दो सौ के आसपास फिर इसने हाई लगाया और इसी स्टडी में मुझे इसी वजह से चौबीस पॉइंट पच्चीस पॉइंट इसमें मुझे देखने को मिले। हालांकि ये कोई कॉल टिप्स नहीं है भाई, इतनी ज़्यादा आज मार्केट ज़्यादा पॉइंट दे ऐसे तो मार्केट काम करने लायक थी भी नहीं। हाँ, अगर किसी ने टॉप में सेल किया होगा तो बिल्कुल उसको पॉइंट मिले होंगे, लेकिन कोई स्ट्रेटजी नहीं होती है टॉप में सेल करने की, क्योंकि आप खुद सोचिएगा मार्केट इतना बड़ा गैप अप खुली कौन सेल करेगा भाई, करेगा भी तो यहाँ गैप भरने तक करेगा, बात को समझ रहे हो। अब भाई कोई ज़्यादा ही हो सकता है किसी को ज़्यादा नॉलेज हो उसने कर दिया, तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई किसी को ये स्ट्रेटजी नहीं होती होगी, हो हो सकता है किसी ने बनाया, लेकिन <laughs> मेरी समझ से भाई बाहर है, ठीक है। चैनल दोस्तों यहाँ पॉजिटिव डेटा नेगेटिव डेटा वगैरह मेरे जो इंपॉर्टेंट व्यू हैं लेवल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट ये चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो देखने के लिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। लिंक में जो दिया है कमेंट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसी से ज्वाइन करना, क्योंकि अगर आप सर्च करोगे इस लोगों से इस नाम से बहुत सारे आपको फ्रॉड चैनल मिल सकते हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे दुगने तिगने दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर है, बोट सब्सक्राइबर, उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे तीस हज़ार पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार, तो बच के रहिएगा भाई। कल भी एक बंदे ने कमेंट करके रखा था कि पंद्रह हज़ार रुपये ले लिए, उसने बोला था तीस हज़ार कर दूंगा, मार्केट यात्रा वाला था उसने, भाई मैंने नहीं लिए थे। आप अनपढ़ नहीं हो भाई कि आपको कोई एक रात पहले पंद्रह हज़ार लेके अगले दिन आपको तीस हज़ार दे देगा, मतलब कितनी गवारों वाली बात है भाई ये। कोई लूटता है ना तो ये लूटने लायक होते हैं लोग, जिनको यही नहीं पता कि भाई एक रात में पंद्रह के तीस नहीं हो सकते हैं, वो खुद ही ना कर लेगा भाई। आप इतनी सी बात नहीं समझते हो। तो भाई ना तो मेरी कोई पेड सर्विस है, ना ही मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है। प्लीज़ मेरे नाम से किसी को एक पैसा कॉल टिप्स के लिए ना दे। चलिए निफ्टी को देखते हैं। निफ्टी की क्लोजिंग है ये चौबीस हज़ार एक सौ तेईस पे। अब सिंपल से दो स्विंग है दोस्तों निफ्टी के अंदर, एक ये वाला स्विंग है चौबीस हज़ार एक सौ साठ के आसपास, नीचे जो स्विंग है वो चौबीस हज़ार पचास के आसपास है। बात को समझ रहे हो, ये दो स्विंग है निफ्टी में। अब इनके बीच में जब तक निफ्टी है काम करने लायक नहीं, अगर इनके बाहर निकलते, मान लीजिए फ्लैट खुले, गैप अप खुले, चौबीस हज़ार एक सौ साठ के ऊपर निकल गए, स्विंग बनाती है, तो फिर से एक नया ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two one is to three target के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अगर निफ्टी फ्लैट खुलती है, हल्की फुल्की गैप डाउन खुलती है और चौबीस हज़ार पचास के नीचे निकल के कोई स्विंग बनाती है तो नीचे तेईस हज़ार नौ सौ पचास, तेईस हज़ार ये टारगेट मुझे देखने को मिल सकते हैं।
स्विंग के ऊपर या बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर आप बैंक निफ्टी में देखोगे दोस्तों, बैंक निफ्टी में इतना स्पेस नहीं है दोनों साइड। बैंक निफ्टी में फिर भी थोड़ा सा चार्ट डिस्टर्ब हुआ है निफ्टी के मुकाबले, लेकिन निफ्टी में मुझे ठीक ठाक हो सकता है दो सौ पॉइंट दिन का जो मूविंग एवरेज है तेईस हज़ार नौ सौ पे, तेईस हज़ार आठ सौ अस्सी पे, हो सकता है इसको भी टेस्ट करने निफ्टी आ जाए। तो निफ्टी में एक थोड़ा सा स्पेस है, तो निफ्टी में मैं फोकस कर सकता हूं कल, क्योंकि निफ्टी की एक्सपायरी भी नहीं है। अगर दोस्तों ज़्यादा बड़ा गैप अप खुल जाए निफ्टी में, थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा। ज़्यादातर लोग शुरुआत में फंस जाते हैं, एकदम से घुस जाते हैं मार्केट में। गैप अप अगर खुलती है तो एक बार नीचे आने देना, गैप को भरने देना। अगर गैप भर के कोई पॉजिटिव कैंडल बनाए तो यहाँ से फिर मैं रिकवरी प्लान कर सकता हूँ। और अगर गैप डाउन खुलती है तो रिकवरी करना शुरू करते हैं तो रिकवरी करने देना, आज के क्लोजिंग पॉइंट को टच करके ये फिर से कंटिन्यू डाउन साइड कर सकती है। ये दोनों गैप अप और गैप डाउन दोनों में ये सिनेरियो बन सकते हैं। दिन का लो ब्रेक होने के बाद मैं फिर से पुट साइड प्लान करना पसंद करूंगा। ऑप्शन चेन में आज मैं आपको दिखाता हूं, ऑप्शन चेन में इंटरेस्टिंग <laughs> डेटा बना हुआ है, ध्यान से देखिएगा ऑप्शन चेन को। आज की निफ्टी की देखिए, निफ्टी का जो सपोर्ट प्राइस है चौबीस हज़ार सौ है सपोर्ट प्राइस जो है। अब ध्यान से देखिएगा, तेजी वाले चौबीस हज़ार सौ पे बैठे हैं, फिर तेजी वाले चौबीस हज़ार पे बैठे हैं, फिर तेजी वाले तेईस हज़ार नौ सौ पे बैठे हैं, यानी कि ज़्यादा जो ज़्यादा बैठे हैं। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो सौ सौ पॉइंट का गैप है, यानी कि हर सौ पॉइंट के बाद सपोर्ट है निफ्टी के अंदर। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या है, चौबीस हज़ार का दिख रहा है, क्योंकि तीन हज़ार तीन लाख नौ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। तो चौबीस हज़ार अगर ब्रेक होता है तो ये सभी लोग भागना शुरू कर देंगे और मार्केट में करेक्शन और देखने को मिल सकते हैं, लेकिन सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है चौबीस हज़ार का। अब अपर साइड देखिएगा आप ध्यान से, चौबीस हज़ार सौ पे एक लाख चौवालीस हज़ार हैं, चौबीस हज़ार एक सौ पचास पे एक सोलह हैं, चौबीस हज़ार दो सौ पे दो लाख हैं, फिर एक लाख इकहत्तर हज़ार हैं। तो तीन सौ तक तो आपको क्या देखने को मिलेगा, अच्छा खासा मंदी वालों का ओपन इंटरेस्ट है, क्योंकि इनको स्टॉप लॉस अच्छी जगह पे मिल रहा है लगाने को। तो कल अगर मार्केट वापस से रिकवरी करना शुरू किया ना प्राइस एक्शन बना के, यानी कि चौबीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर निकल गया, दो सौ के ऊपर निकल गया, प्राइस एक्शन बना, ये सभी लोग जो बैठे हैं ये ट्रैप होने वाले हैं और एक अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये पोजीशन तभी काटेंगे जब एक स्विंग बन जाएगा, बिना स्विंग के ये पोजीशन नहीं काटेंगे, ठीक है। तो अगर इनको लपेटना होगा ना तो ज़्यादा लोगों का पैसा इन कम लोगों की जेब में जाएगा, क्योंकि कम लोग हमेशा आपको पता है ज़्यादा पैसे वाले होते हैं। तो हो सकता है अगर इनमें कोई ऑपरेटर नहीं हो, आम पब्लिक की ये पोजीशन है, तो फिर मार्केट को ये खींच सकते हैं, और अगर इनमें ऑपरेटर की पोजीशन होगी फिर ये ज़्यादा ऊपर नहीं जाने देंगे मार्केट को, फिर ये शुरुआत में ही प्राइस एक्शन बना के कंटिन्यू डाउन साइड कर सकते हैं। दोपहर बाद फिर डेटा अगर पॉजिटिव हुआ तो मार्केट में रिकवरी आ सकती है, अगर दोपहर पहले मार्केट गिरी तो। ऐसे ही बैंक निफ्टी में देखिएगा, बैंक निफ्टी की कल एक्सपायरी है। अब बैंक निफ्टी में देखिएगा, बावन हज़ार है, बावन हज़ार दो सौ है, बावन हज़ार दो सौ पे एक लाख चार हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। और थोड़ा सा नीचे आइएगा आप, बावन हज़ार के लेवल पे देखिएगा एक लाख चौहत्तर हज़ार, यानी कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है बावन हज़ार का। ये टूटा तो नीचे और करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि फिर सीधा इक्यावन हज़ार पाँच सौ पे ही सपोर्ट दिख रहा है, बीच में इतना ओपन इंटरेस्ट नहीं है। अब यहाँ पे मंदी वालों की पोजीशन देखिए, बावन हज़ार सौ पे, सॉरी दो सौ पे, बावन हज़ार तीन सौ पे, बावन हज़ार चार सौ पे, बावन हज़ार पाँच सौ पे, छः सौ पे, सात सौ पे, आठ सौ पे। भाई साहब पोजीशन देखिए कितनी ज़्यादा बनी है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आप देखो तिरपन हज़ार पाँच सौ तक इतने ज़्यादा लोग बैठे हैं शॉर्ट करके, जो मंदी वाले। तो आप खुद सोचिए अगर मार्केट में कल रिकवरी आ गई, कोई प्राइस एक्शन बन गया, तो कितने सारे लोगों का पैसा कितने लोगों कम लोगों की जेब में जाएगा। पहली बात तो अगर इन, इन लोगों के अंदर दम होगा तो ये जाने नहीं देंगे, शुरुआत में ही नहीं जाने देंगे मार्केट को। अगर चली गई तो फिर ये लोग सारे लूटने वाले हैं और ये ऑपरेटर हो सकते हैं जो कि कम संख्या में होते हैं। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। हालांकि दस बजे के बाद हम ऑप्शन चैन देखेंगे, एक बार मार्केट को सेटल जरूर होने देना। मुझे लगता है वोलेटाइल भी हो सकती है कल की एक्सपायरी, ये जो पोजीशन बनी है इसके अनुसार डेटा पॉजिटिव नेगेटिव जो भी होगा मैं आपको अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, सौ परसेंट फ्री चैनल है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? आज का वीडियो यहीं तक था। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद।